Hello everyone, आज हम explain करने वाले है, arrange in ascending and descending order इस number को हम ascending or descending order में arrange करने वाले है तो students ascending order means smallest to greatest मतलब ये छोटे से बड़ी की तरफ हमें जाना होता है और descending order मतलब जो बड़े से छोटी की तरफ greatest to smallest जैसे ascending order मतलब आप नीचे से उपर की तरफ जाते है सेडियां चड़ते हैं इसे कहते है ascending order और descending order मतलब आप उपर है उपर से आपको नीचे आना है तो इसे कहते है descending order उपर जाने को कहेंगे ascending order और नीचे आने को कहेंगे descending order तो यहां पर देखिए हमारे पास question A दिया है 642, 58, 930 and 507 इसमें हमें ascending order यहां पर A for ascending order मैंने यहां short form यूज़ किया है A for ascending order तो ascending order में हम किस तरह से लिखेंगे तो ascending order क्या होता है हमारा smallest to greatest की तरफ जाना है चोटे से बड़ी की तरफ तो इसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है 642, 58, 930 and 507 तो इसमें देखिए हमारे पास सबसे छोटा नंबर यहां सब 3 डिजिट में है 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 तो इसमें हमारा सबसे छोटी डिजिट क्या है यहां पर 2 डिजिट वाली है 58 सबसे smallest है तो हमने यहां लिख दिया 58 फिर इसके बाद इससे थोड़ी बड़ी डिजिट क्या हो गई अब देखिए सारी यह 2 डिजिट में थी इसलिए हमने पहले लिख दिये ठीक है अगर आप ऐसे confusing में है कि इसमें से बड़ा कौन सा है तो आप डिजिट क्यांट कर लिजे उसके बाद सबसे पहली वाली देखिए इसमें बाकि सब 3 डिजिट में है तब पहले नंबर वाला क्या होगा यह 695 तो सबसे छोटा क्या होता है 5 होता है तो 507 उसके बाद फिर 642 उसके बाद फिर 9 वाला 930 ओके और फिर डिसेंडिंग ओडर मतलब हमें greatest to smallest मतलब बड़े से छोटी की तरफ आना है तो इसी नंबर में हमें descending order भी करना है तो इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है 930 उसके बाद 642 आप इसको ascending वाले को ही back से कर लिजाए या अगर आप इसमें direct कहा गया कि आपको इसमें descending करना है तो इसमें जो सबसे बड़ा नंबर है उसको पहले लिखे फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा नंबर क्या है 507 और फिर सबसे छोटा नंबर क्या है 58 ओके इसी तरह से हमें यहां जो second question है इससे भी करना है इसमें देखिए ascending order पहले करना है तो 367, 261, 35, 803 तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है इसमें yes 35 क्योंकि ascending smallest to greatest की तरफ जाना है तो 35 सबसे smallest नंबर है उसके बाद यह 300, 200, 800 तो 200 सबसे छोटा होता है then 367 and next 803 ओके इसी तरह से हमें इसका descending order करना है तो descending order मतला greatest to smallest तो सबसे इसमें greatest नंबर कौन सा होगा yes 803, next 367, next 261 and last one is 35 ओकी students तो इसी तरह से हमें यहां ascending और descending यह दोनों order में करना है अगर आपको किसी question में कह दिया जाता है direct कि हमें सिर्फ इसमें ascending करना है तो आप सिर्फ ascending करिए अगर केवल descending कहा जाता है तो केवल descending order करिए सिर्फ आपको यह rule याद रखना है कि ascending order means smallest to greatest and descending order means greatest to smallest अगर आपने यह याद कर लिया तो आप ascending descending में आपको कोई भी digit दे दी जाए आप easily कर सकते हैं तेंक यू क्लास